तो क्या हाल है सिक्सर के चाहने वालों, विकेट के मत वालों, क्रिकेट के दीवानों। आज की इस वीडियो हम जानने वाले हैं Australia versus Sri Lanka I C C T twenty World Cup match number जो उन्नीस खेला जाएगा ना, इस मैच में कौन सा ऐसा बैट्समैन है जो सबसे ज़्यादा रन बनाएगा, कौन सा ऐसा गेंदबाज है जो सबसे ज़्यादा विकेट निकालेगा। सोचो अगर हमें इसका पता चल जाएगा, अच्छा ये रन मारेगा, ये विकेट निकालेगा, तो फंटासी क्रिकेट की जो टीम है ना उसे बनाने में कितनी ज़्यादा आसानी होगी। और इसके अलावा मैं Dream11 की एक जबरदस्त टीम आपको बना के भी दूंगा। और दोस्तों ये जो मैच है ना Perth Stadium Perth में खेला जाएगा, तो यहाँ के पिच का बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी, कितना स्कोर बनेगा, क्या वो चेंज होगा या डिफेंड होगा, मतलब पिच को पूरी तरह से फाड़ देंगे और एक एक जानकारी हासिल करेंगे यहाँ के पिच के बारे में, जिससे हम फंटेसी क्रिकेट की जबरदस्त टीम बना सकें और ये जान सके कौन सी टीम जीतेगी आज का मैच। तो वीडियो इंपॉर्टेंट हो रही है ना, तो चलो फिर जल्दी से स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो कर दो लाइक, क्योंकि आप लाइक करते हैं ना तो यहाँ दिल पे बात लगती है, इसलिए आपका भाई आपके फायदे के लिए Telegram पे जान लगा देता है जान। जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया बहुत ही फायदे में, आप सोचेंगे अच्छा ऐसा क्या तुम्हारे Telegram पे, तो भाई साहब मेरी मत मानो, डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक मिलेगी, ज्वाइन करो। तो चार मैच में मेरे साथ काम करना, आपको इतना फायदा होगा, आप यही बोलोगे पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया। कोई बात नहीं, कौन सा देर होगी, सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा Telegram ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान रखें, फेक से सावधान। मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से Telegram ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन की। अगर हम यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो जो पिछले मैच में इनकी प्लेइंग इलेवन थी बिल्कुल सेम रहने वाली है, कोई भी चेंज ना करेंगे। श्रीलंका की बात करें, अगर पथुम निशांका फिट हो जाते हैं तो प्लेइंग इलेवन में उनकी वापसी हो जाएगी, बाकी की जो टीम है ना उनकी बिल्कुल सेम रहने वाली है। तो हमारे पास दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन आ गई। अब हम पिच के बिहेवियर, कंडीशन एंड रिकॉर्ड्स के बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं। तो Perth Stadium में अभी तक टी ट्वेंटी के तीन मैच खेले गए, जिसमें से एक मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड और दो मैच में क्या हुआ टारगेट चेज। तो मतलब तीन मैचों से चेज और डिफेंड का ज्यादा हम कुछ कह नहीं सकते कि ज्यादा क्या होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का वन सिक्सटी फाइव, एक सौ पैंसठ रन। टारगेट चेज की बात करें तो वन सिक्सटी वन, एक सौ इकसठ के नीचे स्कोर बनेगा। दस मैच में से आठ मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें वन सेवेंटी सेवन, एक सौ सतहत्तर प्लस स्कोर बनेगा। दस मैच में से आठ मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। वन सिक्सटी वन से वन सेवेंटी सेवन के बीच में स्कोर होगा। आप समझ जाना जो मामला है ना वो बराबरी का, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। जो चीजें मैं आपको बताता हूं ना कोई और नहीं बता पाएगा। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का दो सौ आठ रन, जिसे इंग्लैंड ने बनाया था छह विकेट के नुकसान पर। लोवेस्ट स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का एक सौ छह रन, जिसे पाकिस्तान ने बनाया था आठ विकेट के नुकसान पर। अगर हम इस मैदान के हाईएस्ट टोटल चेज की बात करें एक सौ बारह रन, जिसे इंग्लैंड ने अफगानिस्तान के सामने दो हज़ार बाईस के वर्ल्ड कप में किया था। लोवेस्ट टोटल डिफेंड की बात करें दो सौ आठ रन, जिसे इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया के सामने दो हज़ार बाईस में किया था। यहाँ के मैदान पे जो मैच होते हैं ना थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि यहाँ का जो पिच है ग्रोस है, जिसकी वजह से शुरू में तेज गेंदबाजों को ना काफी ज्यादा बाउंस मिलता है, बल्लेबाजी करना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। बाउंड्री लेंथ की बात करें चौंसठ से अस्सी मीटर की, मतलब बड़ी बाउंड्री लेंथ है, इसलिए यहाँ पे जो मैच होते हैं ना ज़्यादातर आपको मीडियम स्कोरिंग मैच देखने को मिलते हैं, बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग देखने को नहीं मिल सकता। कभी कभी एक आता मैच हो जाता है, नहीं तो ज़्यादातर मीडियम स्कोरिंग मैच देखने को मिलते हैं, क्योंकि जो पिच है ग्रोस है, कंडीशन की बात करें तो फास्ट है, तेज गेंदबाजों को हेल्प करता है। लेकिन जब बॉल पुराना हो जाता है पाँच छः ओवर के बाद, जो बॉल होता है ना बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आने लगता है। बल्लेबाजी के लिए भी ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा खराब नहीं है, लेकिन फिर भी ज़्यादा रन नहीं बनते, बाउंड्री बड़ी है और पिच ग्रोस है। तो यहाँ के मैदान में जो तेज गेंदबाज जो हिट करते हैं पिच पे बॉल को, जो ज़्यादा पटकते हैं, उन गेंदबाजों को ज़्यादा रखें, क्योंकि उनको यहाँ पे ज़्यादा विकेट मिल सकते हैं। जैसे अगर हम यहाँ पे पैट कमिंस की बात करें तो पैट कमिंस जैसे गेंदबाज को विकेट मिल सकते हैं। दोस्तों जो स्पिनर गेंदबाज है ना, क्योंकि यहाँ की जो बाउंड्री है थोड़ा सा बड़ी है, वो भी मतलब ऐसे जो थोड़ा सा फ्लाइट करवाते हैं, थोड़ा सा लालच देते हैं, उनके खिलाफ जब बल्लेबाज चौका छक्का मारने जाते हैं ना तो वो भी फंस जाते हैं। हालांकि रन बनते रहते हैं लेकिन उनको भी विकेट मिलते रहते हैं। तो स्पिनर गेंदबाज को भी आप अपनी टीम में रख सकते हैं। बाकी बल्लेबाजों की बात करें तो उन बल्लेबाजों को अपनी टीम में ज़्यादा तवज्जो दें जो थोड़ा सा बाउंस को संभाल लेते हैं, और या फिर दोस्तों जो मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आते हैं, क्योंकि शुरू में चार पांच ओवर के बाद जो बाउंस होता है थोड़ा सा खत्म हो जाता है, तो मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज यहाँ पे जो है ना अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, तो मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाजों को भी अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। बाकी शुरुआत के बल्लेबाजों को, उन बल्लेबाजों को साथ रखना अपनी फैंटेसी क्रिकेट की टीम में जो बाउंस को थोड़ा सा टच कर सकते हैं, थोड़ा सा बाउंस पे ना अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं। तो आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो रहा होगा ना ये जानना, कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है ना कि कौन मतलब रन बनाएगा, कौन चलेगा, कौन फ्लॉप हो जाएगा। चलो कोई बात नहीं, टेंशन मत लो, मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे डेविड वार्नर की। अगर हम इनकी बात करें तो काफी गजब के फॉर्म में लास्ट के छह मैच में दो सौ इकतालीस रन बनाए और दोस्तों श्रीलंका के सामने टी ट्वेंटी में छह सौ बयालीस रन ठोक चुके हैं। मतलब श्रीलंका के सामने इनको रन बनाने में काफी ज्यादा मजा आता है। और दोस्तों पर्थ के मैदान पे इन्होंने दो मैच खेला, एक सौ इक्कीस बनाए, तो मतलब डेविड वार्नर को पर्थ का मैदान भी पसंद है और इसीलिए मुझे लगता है आज के मैच में डेविड वार्नर सत्तर अस्सी की पारी खेलने वाले थे, इनको अपनी टीम में जरूर रखें, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। एरोन फिंच की बात करें तो इन्होंने लास्ट के दस मैच में दो सौ बनाए, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता, लेकिन श्रीलंका के सामने चार सौ छह रन बना चुके हैं टी ट्वेंटी में और मुझे लगता है इसलिए एरोन फिंच भी आज के मैच में बड़ी पारी खेलने वाले चालीस पैंतालीस रनों के, तो इनको भी अपनी टीम में जरूर रखें। बाकी मिशेल मार्श की बात करें हम, मिशेल मार्श काफी बढ़िया ऑलराउंडर है, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ये तीस पैंतीस की पारी खेलने वाले, तो आप इन्हें मतलब रख सकते हैं। किसको? मिशेल मार्श को। ग्लेन मैक्सवेल की बात करें तो काफी टाइम से इनका जो बल्ला है ना वो चल नहीं रहा उस तरीके से जिस तरह के बल्लेबाज हैं। अगर हम इनके रिकॉर्ड्स की बात करें, चार सौ उनसठ रन ठोक चुके हैं किसके? श्रीलंका के सामने ग्लेन मैक्सवेल। और मुझे लगता है आज के मैच में ये भी ना तीस पैंतीस की तेज तर्रार पारी खेलने वाले हैं, तो इनको भी आप अपनी टीम में जरूर रखें। हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं ग्लेन मैक्सवेल को, क्योंकि मुझे लगता है गेंदबाजी करने आएंगे, एक आधा विकेट भी ये निकाल सकते हैं। बाकी मार्कस स्टोनिस की बात करें तो मुझे लगता है मार्कस स्टोनिस बल्ले से न चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे और गेंदबाजी करने आएंगे, एक आधा विकेट निकालेंगे, लेकिन थोड़ा सा महंगे भी साबित हो सकते हैं, तो थोड़ा सा मार्कस स्टोनिस को ले भी सकते हैं। अगर लेंगे तो थोड़ा सा रिस्क होगा, मुझे लगता है गेंदबाजी में तो थोड़ा एक आधा दो विकेट निकालेंगे, लेकिन बल्लेबाजी से ज्यादा कुछ ना कर पाएंगे। मैथ्यू वेड की बात करें तो मैथ्यू वेड भी मुझे लगता है आज के मैच में फ्लॉप हो जाएंगे, तो इनसे भी थोड़ा सा बच करें। टिम डेविड की बात करें तो मुझे लगता है ये भी फ्लॉप हो जाएंगे, तो इनसे भी थोड़ा सा बच करें। पैट कमिंस की बात करें तो लास्ट के आठ मैच में आठ विकेट चटकाए, मतलब सभी मैचों में एक आध विकेट निकाले, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में बढ़िया गेंदबाजी करेंगे, दो तीन विकेट निकालेंगे, तो पैट कमिंस को अपनी टीम में जरूर रखें। बाकी मिशेल स्टार्क की बात करें तो श्रीलंका के सामने चौदह विकेट चटका चुके हैं और दोस्तों पर्थ के मैदान पर एक मैच खेला उसमें दो विकेट निकाला, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना थोड़ा सा महंगे साबित होंगे। कौन मिशेल स्टार्क, तो इनसे थोड़ा सा आप ना बच के रह सकते हैं। एडम जंपा की बात करें तो एडम जंपा श्रीलंका के सामने इक्कीस इक्कीस विकेट निकाल चुके हैं, मतलब श्रीलंका के सामने गेंदबाजी करने में इनको काफी ज्यादा मजा आता है। मुझे लगता है एक दो विकेट जंपा आज की मैच में लेने वाले, थोड़ा महंगे साबित हो सकते हैं लेकिन विकेट मिलेगा, तो एडम जंपा को अपनी टीम में रख सकते हैं। वहीं बात करें जॉश हेजलवुड, जिनकी परफॉर्मेंस काफी ज्यादा कमाल की है, लास्ट के नौ मैच में ग्यारह विकेट चटका चुके हैं, मतलब सभी मैचों में एक दो या तीन विकेट लेते रहते हैं और श्रीलंका के सामने चौदह विकेट चटका चुके हैं। और मुझे लगता है आज के मैच में दो तीन विकेट निकालेंगे, किफायती भी होंगे। कौन जॉश हेजलवुड, तो इनको भी अपनी टीम में जरूर रखें। बाकी कुशल मेंडिस की बात करें तो भाई साहब काफी गजब की फॉर्म में है, लास्ट के दस मैच में तीन सौ छब्बीस रन बना चुके हैं। और बात करें अगर हम यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के सामने टी ट्वेंटी में तो दो सौ तीन रन ठोक चुके हैं और मुझे लगता है आज के मैच में थोड़ा सा ये फ्लॉप हो सकते हैं, पांच दस बना के आउट हो जाएंगे, भले इनका रिकॉर्ड अच्छा है तो कुशल मेंडिस से थोड़ा सा बच कर आए। पथुम निशांका की बात करूं, लास्ट के नौ मैच में दो सौ सत्तर रन बनाए हैं, ऑस्ट्रेलिया के सामने टी ट्वेंटी में दो सौ सत्तावन ठोके। मुझे लगता है आज के मैच में चालीस पचास की पारी खेलने वाले कौन पथुम निशांका, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखें, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। धनंजय डिसिल्वा की बात करें तो मुझे लगता है धनंजय डिसिल्वा आज के मैच में फ्लॉप हो जाएंगे, तो इनसे थोड़ा सा आप बच के रह सकते हैं। चरित असलांका की बात करें, जो इनका रिकॉर्ड है ऑस्ट्रेलिया के सामने टी ट्वेंटी में दो सौ दो रन बना चुके हैं और मुझे लगता है आज की मैच में तीस चालीस से पचास की पारी खेल सकते हैं। कौन चरित असलांका, तो इनको भी अपनी टीम में जरूर रखें, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। भनुका राजा पस्का की बात करें तो भनुका राजा पस्का मुझे लगता है आज के मैच में फ्लॉप हो जाएंगे, ना चलेंगे, तो इनसे थोड़ा सा बच के रहें। दसुन सनाका की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया के सामने टी ट्वेंटी में दो सौ चौदह रन ठोक चुके हैं, मुझे लगता है आज के मैच में बीस पच्चीस रन तेजी के साथ बनाएंगे। कौन दसुन सनाका, हो सकता है गेंदबाजी करने आए, एक आधा विकेट निकाले, तो आप इन्हें रख भी सकते हैं। किसको, दसुन सनाका को अपनी टीम में। वायनंडू हसरंगा की बात करें तो भाई साहब कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं, लास्ट के दस मैच में अट्ठारह विकेट, मतलब सभी मैचों में दो तीन विकेट निकाले, ऑस्ट्रेलिया के सामने बारह विकेट चटका चुके हैं और मुझे लगता है आज के भी मैच में दो तीन विकेट निकालने वाले कौन वायनंडू हसरंगा, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखें, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। चमिका करुणारत्ने की बात करें तो बहुत अच्छी फॉर्म में नहीं है, मुझे लगता है आज इनकी पिटाई भी होगी। किसकी, चमिका करुणारत्ने की, तो इनसे थोड़ा सा बच के रहें। बाकी अगर हम यहाँ पे महीश थिक्सिना की बात करें, लास्ट के दस मैच में तेरह विकेट चटका चुके हैं और ऑस्ट्रेलिया के सामने टी ट्वेंटी में सात विकेट निकाल चुके हैं। मुझे लगता है ये भी आज के मैच में एक दो विकेट लेंगे और किफायती भी होंगे, तो महीश थिक्सना को भी अपनी टीम में आप जरूर रखें। बाकी जो बल्लेबाज हैं या गेंदबाज फ्लॉप हो जाएंगे, जिनका मैं नाम नहीं ले रहा हूं, तो उनसे बच के रहें। कौन चलेगा कौन नहीं चलेगा लगभग हमने सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया। उम्मीद है इस वीडियो से ना आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी फंटेसी क्रिकेट की टीम बनाने में। बाकी आप मेरी टीम का इंतजार करते हो, भाई साहब ये रही मेरी टीम, ये जो मैंने टीम बनाई है ना बहुत ज्यादा एनालिसिस करने के बाद बनाई। होता क्या, वो सारी एनालिसिस मैं ना वीडियो में भी कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो लंबी हो जाएगी, आप बोर हो जाओगे, मैं थक जाऊंगा, इसलिए सारी एनालिसिस पहले कर ली, बस आपके लिए परफेक्ट टीम बनाकर दे दी। बाकी अगर आपको इस मैच की दो तीन टीम चाहिए तो आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाना, वहां पे लिंक मिलेगी मेरे Telegram की, मेरा Telegram ज्वाइन कर लेना। मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले आपको इस मैच की दो तीन जबरदस्त टीम मिल जाएगी। बस एक चीज का ध्यान रखना, फेक से सावधान। मेरे नाम पे ना बहुत ज्यादा नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से Telegram ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले मैच की pitch report, match preview and fantasy pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.